जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप जानते ही हैं कि मैं आपके लिए अचूक से उपाय और टिप्स लेके आती हूँ, जिनको करने से आपकी कैसी भी समस्या हो वो दूर हो सकती है। तो आज का भी उपाय मैं कुछ इसी प्रकार से लेके आई हूँ। उपाय बताने से पहले हाँ, अगर आपसे एक निवेदन करना चाहती हूँ कि अगर मेरी वीडियो पे आप पहली बार आए हैं तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाना, जिससे कि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना ना भूलें। तो चलिए आज का मैं आपको ऐसा खास उपाय बताने जा रही हूँ। ये उपाय उन लड़का लड़की के लिए जिनके विवाह में किसी भी प्रकार की अड़चनें या बाधाएं या रुकावटें आ रही हैं, किसी भी प्रकार की हो, रिश्ते की बात बनते बनते बिगड़ जाती है, संजोग नहीं बन पा रहे हैं, विवाह की किसी भी प्रकार की कैसी भी अड़चने हो, उम्र ज़्यादा हो चुकी है, कैसी भी, तो आपने ये उपाय अवश्य करना है, चाहे वो फिर लड़का हो चाहे फिर वो लड़की हो। इस उपाय को उन्होंने स्वयं करना है। जैसे कि आप जानते हैं कि सावन के महीने में भगवान शिव को अगर आपने प्रसन्न कर लिया तो आप जैसी भी मनोकामना चाहते भगवान शिव अवश्य पूर्ण करते हैं। तो सावन के जाते जाते आपने ये खास उपाय अवश्य करना है। सावन का लास्ट सोमवार, आखिरी सोमवार के दिन एकादशी, बहुत ही शुभ संयोग बन रहा है। आप इस दिन ये उपाय अवश्य कीजिए, मगर ये उपाय आपने लगातार पांच दिन एकादशी से लेकर पूर्णमासी तक करना है। पांच दिन लगातार आपने इसी प्रकार से जो भी मैं उपाय बता रही हूँ आपने करना है। पांच उपाय बताऊंगी, संभव हो सके तो आप पांचों उपाय करें, बहुत अच्छी बात है। नहीं कर सकते तो आप एक उपाय तो अवश्य कीजिए। आपके विवाह की जो भी अड़चनें, बाधाएं, रुकावटें, वो अवश्य भगवान शिव दूर करेंगे। तो आपने करना क्या है, आप गुलाब का इत्र ले आइए। कई बार मैंने कहा है कि इत्र से जो अभिषेक किया जाता है ना भगवान शिव का, तो जो सुगंधित खुशबू होती है ना, भगवान शिव बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। तो भगवान शिव आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण करते हैं। तो आप गुलाब का इत्र लाइए, अगर आपको मिल जाए पूरा तो आप वैसे ही उसी से इत्र से अभिषेक कर दीजिए, नहीं तो आप एक लोटा जल लेके उसमें इत्र मिला के फिर भगवान शिव का अभिषेक कीजिए। दूसरा, आपको करना क्या, आकड़ी का फूल, मदार का फूल जो आप सभी जानते हैं, इजीली मार्केट में आपको ये फूल की माला मिल जाती है। मगर हाँ, आपने 108 फूल लेने हैं, ठीक है। 108 फूल लेके उसकी एक माला बनानी है और ये माला आपने खाली भगवान शिव को ही नहीं अर्पण करनी, भगवान शिव के साथ माता पार्वती को एक साथ अर्पण करनी। अगर आपके मंदिर में माता पार्वती और भगवान शिव थोड़े दूर दूर हैं तो आप उसमें धागा थोड़ा सा जोड़ लीजिए और माला को इतनी लंबी कर लीजिए कि आप एक साथ उनको ये माला पहना सके। तो आपने 108 फूल या तो खुद तोड़ के लिए सावधानी से आप उसकी माला बना लीजिए, या तो फिर आप इस तरह से कर सकते हैं। तो आपने एक साथ ही माला पहनानी है और मज़ार में भी आपको इजीली मिल जाती है, गिन के आप 108 फूल की माला बना लीजिए। तो आपको पता है कि जब भगवान शिव को माता पार्वती के साथ में हम जब आ, माला अर्पण करते हैं तो माता पार्वती उससे प्रसन्न हो जाती हैं और आपको मन चाहा वर प्रदान करती हैं।
ये अगर आप कर सकते हैं तो पांच दिन लगातार आपने ये उपाय करने, नहीं तो आप इसमें से कोई भी एक उपाय पांच दिन मगर आपने करना ही लगातार है। तीसरा आप उपाय क्या कर सकते हैं, आपने जैसे कि एकादशी मैंने बताया तो उस दिन आपने चने की दाल भगवान शिव को अवश्य अर्पण करनी है। आपकी विवाह संबंधी जो भी अड़चने, बाधाएं या रुकावटें हैं वो अवश्य दूर होंगी, तो चने की दाल आपने जरूर अर्पण करनी है। और आपको मैं बताऊं कि आपने सात हल्दी की गांठ लेनी है। विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करने के लिए, उम्र ज्यादा हो चुकी है, अच्छा जीवन साथी पाने के लिए आपने माता पार्वती को सात हल्दी की गांठ अर्पण करनी है। ध्यान रखिएगा कि हम सभी भगवान को, गणेश भगवान को, कार्तिकेय भगवान को, नंदी जी को, सबको हम हल्दी की गांठ अर्पण कर सकते हैं। सिर्फ भगवान शिव को भूल कर कभी भी हल्दी अर्पण नहीं करना चाहिए, तो इस बात का आप खास तौर से ध्यान रखिएगा। माता पार्वती को आपने सात हल्दी की गांठ लगातार पांच दिन अर्पण करनी है अपनी विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करते हुए। अब आपने करना क्या है, विवाह संबंधी अड़चने हैं, बाधाएं हैं, रुकावटें हैं, तो आपने केसर दूध लेना है कच्चा, उसमें थोड़ा सा केसर मिला के आपने जल तैयार करना है और उस केसर युक्त दूध से आपने भगवान शिव का अभिषेक करना है लगातार पांच दिन। मैं जो भी उपाय बता रही हूँ, आपने ये उपाय लगातार पांच दिन एकादशी से लेकर पूर्णमासी तक लगातार करना है। आप सारे उपाय अगर कर सकते हैं तो सारे कीजिए, नहीं तो इनमें से कोई एक उपाय तो आप अवश्य ही करना। तो आपकी जो भी विवाह संबंधी अड़चन है वो अवश्य दूर होगी। और केसर और हल्दी मिक्स करके आप एक तिलक बना लीजिए, उस तिलक को आप अवश्य अपने माथे पर लगाइए, इससे भी विवाह संबंधी जो भी अड़चने बाधाएं होती हैं वो दूर होती हैं। अब आपने एक खास उपाय जो लड़कियां अवश्य करें, आपने माता पार्वती को श्रृंगार का सामान अवश्य चढ़ाना है। संभव आपके ऊपर, आपकी जो भी क्षमता है आप उसके अनुसार माता को श्रृंगार का सामान अवश्य चढ़ाएं। पांच हो, सात हो, नौ हो, ग्यारह, सोलह, तो आपने श्रृंगार का सामान अवश्य चढ़ाना है। अगर संभव नहीं हो पा रहा है तो आपने पांच दिन लगातार सोलह हरे रंग की चूड़ियां, हरे रंग की जो चूड़ी होती है वो आपने सोलह माता को, पार्वती माता को अपने विवाह संबंधी अड़चनों को दूर करते कि आपका सुहाग आपको मिल जाए, जल्दी अच्छे घर में विवाह हो जाए, अच्छा जीवन साथी मिल जाए, या सुहागने करना चाहे तो वो भी इस उपाय को कर सकती हैं। इस उपाय को आप अवश्य कीजिए। अब मुझे आगे दीजिए, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के बहुत ही सरल, बहुत ही आसान से अचूक उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा।